गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे SBI youth for India fellowship program के बारे में, जिसका कि कल 18th May 2020 को ऑनलाइन असेसमेंट हुआ था। तो उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए, आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सिलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट कल ही था, 18th May 2020 को। I hope आप सभी ने इसको अप्लाई कर दिया होगा। ओके, कल की वीडियो में मैंने आपको बोला था 500 लाइक करने को, and thank you so much, आप सभी ने जो है उसमें 500 लाइक कंप्लीट कर दिया है। उसी प्रकार इस वीडियो का भी मैं लाइक एम रखता हूँ 510 लाइक का, तो आपको जितना जल्दी हो सके इस वीडियो में 510 लाइक कर देना है, ठीक है, क्योंकि इस तरीके का कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं thank you कहना चाहूँगा निशांत जी को। उनका जो है कल 18th May 2020 को ऑनलाइन असेसमेंट हुआ था, तो उन्होंने बाकायदा पूरा पीडीएफ बना के मुझे भेजा है कि किस तरीके से ऑनलाइन असेसमेंट हुआ था और कौन-कौन से क्वेश्चन उसमें पूछे गए थे, ठीक है। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखिए, आपको ए टू जेड समझ में आ जाएगा कैसे क्या आपको फिल करना है और कैसे क्या आपको आंसर करना है। सो फ्रेंड, जो आपका ऑनलाइन असेसमेंट होगा वो 10 स्टेप में क्लियर होगा, कंप्लीट होगा 10 स्टेप में। तो पहले स्टेप में आपको जो फ्रंट पेज है उसमें आपका पर्सनल डिटेल मांगा जाएगा, जो कि आपका जितना भी पर्सनल डिटेल होगा, गांव, शहर, नाम वगैरह ईटीसी, सारा कुछ आपको इसमें पर्सनल डिटेल में डालना पड़ेगा। पहले पेज में आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। ओके, उसके बाद में आपका जो सेकंड पेज आएगा उसमें आपकी एजुकेशन जो डिटेल्स है वो आपसे मांगा जाएगा, जैसे कि ग्रेजुएशन का डाटा, इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी, आपने कब ज्वाइन किया, कब आपका कंप्लीट हुआ, परसेंटेज, ईटीसी वगैरह, ठीक है। उसके बाद अगर आपने एक्स्ट्रा क्यूरिकुलर एक्टिविटी किया है तो उसके बारे में आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। फोर्थ पेज में आपका जो है वॉलेंटरी डिटेल मांगा गया था, जैसे कि अगर आपने किसी ऑर्गेनाइजेशन में या कहीं पे भी काम किया है एक महीने से ज़्यादा का, तो इस फोर्थ पेज पे आपको मेंशन करना था। फिफ्थ पेज पे आपका मतलब फिफ्थ स्टेप आपका कुछ इस तरीके का था, रिकमेंडेशन भरना था इसमें, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप अपने टीचर्स का यहाँ पे रिकमेंडेशन दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उनका नाम लिखना है, डेजिग्नेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखना है, email ID, phone number and आपका उनके साथ क्या रिलेशनशिप है वो, ठीक है, ये सारी डिटेल डालना है। SBI youth for India fellowship program की जो टीम है वो उनको मेल करेगी, तो आपके जो रिकमेंडेटर है वो अप्रूव करेंगे वहाँ से। उसके बाद आपको एकेडमिक रिकमेंडेशन डालना पड़ेगा, ओके, जहाँ पे आपने ग्रेजुएशन वगैरह किया है, उनका ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और ऑर्गेनाइजेशन का नाम। उसके बाद में जो आपका सिक्स पेज है, सिक्स स्टेप जो है आपका, उसमें आपसे पूछा जाएगा फ्यूचर प्लान्स, आपके फ्यूचर प्लान्स क्या क्या हैं, तो इसमें से आप चूज़ कर सकते हो ए बी सी, जो भी आपका मन करे, ठीक है। बहुत ही सिंपल है ये फॉर्म फिल करना। चलिए आगे देखते हैं।
उसके बाद जो है आपका सेवन्थ पेज पे आपसे पूछा जाएगा अवेटिंग रिजल्ट के डिटेल के बारे में। आपका कोई भी रिजल्ट अभी पेंडिंग है, जैसा कि कोई ग्रेजुएशन का रिजल्ट अभी पेंडिंग है तो उसमें आप डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो है एट वाला पेज जो है, मतलब एट्थ स्टेप, उसमें आपसे एसे के क्वेश्चन पूछे गए थे। इस बार इनसे सेवन एसे के क्वेश्चन पूछे गए थे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहला एसे का question, short story about yourself. आपके बारे में आपको छोटा सा एसे लिखना था बस, ओके। उसके बाद आपका जो दूसरा एसे का टॉपिक है, tell us about a time when you disagree with something in community and culture difference from your own, what happened and why. Okay, आपको ये बताना है कि आपके कम्युनिटी में कुछ ऐसा हुआ है जिससे कि आप डिसएग्री हुए हो और वो आपके कल्चर से डिफरेंट है, तो क्या हुआ था और क्यों हुआ था, इस बारे में आपको पूरा लिखना है ऐसे। ओके, शॉर्ट में आपको इसे लिखना है, ज़्यादा लंबा ऐसे नहीं लिखना है। ओके, जैसे कि मैंने आपको बताया टाइम एक से डेढ़ घंटे का मिलता है, इसको आप मोबाइल से भी दे सकते हो। ओके, तीसरा इसमें क्वेश्चन पूछा गया था, have you started any initiative by yourself, any program, community, please give us detail. तीसरा आपसे पूछा गया था कि आपने कोई इनिशिएटिव अपने तरफ से स्टार्ट किया है क्या, जैसे कि कोई प्रोग्राम, कोई कम्युनिटी, कोई कंपनी, ईटीसी, तो उसके बारे में आपको डिटेल लिखना था वहाँ पे। चौथा जो ऐसे का क्वेश्चन है वो आपसे पूछा गया था, if you were to rate yourself on your ability to deal with stress on a scale of 1 to 10, 1 being very difficult and 10 being very easy, how would you rate yourself? Okay, तो आपको रेट करना है आपकी एबिलिटी को कि आप स्ट्रेस को कैसे मैनेज कर सकते हो। ओके, अगर आप मैनेज नहीं कर सकते तो 1 रेटिंग देना है और मैनेज इजीली कर सकते हो तो टेंथ वाला रेटिंग आपको देना है। कैसे आप मैनेज कर सकते हो उसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है बस। उसके बाद का जो क्वेश्चन है, can you tell us about time when you had overcome significant odds to achieve something for yourself और for others, how did you manage it. Okay, तो बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है कि खुद के लिए या दूसरे के लिए कुछ अचीव करने के लिए आपके लाइफ में कौन-कौन सी बाधाएं आई है और आपने कैसे उसको मैनेज किया। ऑड्स का मतलब होता है बाधाएं, प्रॉब्लम्स, ठीक है। पांचवा जो ऐसे का क्वेश्चन था, how did you arrive at the decision to apply SBI fellowship program and how it's benefited you if you are selected. तो बेसिकली आपसे पूछा गया है कि SBI youth for India fellowship program को अप्लाई करने का डिसीजन आपने कैसे लिया और ये कैसे आपको बेनिफिट कर सकता है, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, the fellowship motto is learn, collaborate, build, sustain, what does mean it for you. तो आपको बस लिखना है, अपने विचार लिखना है बस, और कुछ नहीं लिखना है, शॉर्ट में लिखना है। सेवन्थ वाला क्वेश्चन आपको कुछ इस तरीके का दिया गया था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन जैसा कि इसमें बोला गया है कि अगर आप SBI youth for India fellowship के प्रोग्राम के लिए पोस्टेड हो गए हो, सिलेक्ट हो गए हो कोटा डिस्ट्रिक्ट में, उदयपुर में, आप जहाँ रहते हो वहाँ साइड में जो है बहुत ज़्यादा गार्बेज है, कचरा वगैरह है, ठीक है, प्लास्टिक वगैरह, ख़राब चीज़ें वहाँ पे है जो कि मार्केट एरिया है। तो फिर इंक्वायरी करने के बाद आपको पता चला कि ये तो 5-6 साल से यहाँ पे कूड़ा कचरा जमा हुआ है, ओके, जिसको कि किसी ने भी यहाँ से हटाया नहीं, चाहे वो पंचायत हो या कोई भी हो। तो आपने डिसाइड किया कि आप एक अवेयरनेस क्रिएट करोगे प्लास्टिक के यूज का और गार्बेज को डिस्पोजल करने का, लोगों में अवेयरनेस लाने के लिए आपने ये कोशिश किया। लेकिन बहुत जल्दी ही आपने रियलाइज़ किया कि जहां आप रहते हो वहां पे दो डोमिनेंट कम्युनिटी के ग्रुप हैं, जो कि एक मुस्लिम है और एक हिंदू है, और वो एक दूसरे का गार्बेज क्लीन करने के लिए मना करते हैं। ठीक है, रेडी नहीं होते एक दूसरे का गार्बेज क्लीन करने के लिए। तो अब इस सिचुएशन में आप क्या करोगे, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। बस आपको शॉर्ट में लिखना था, जैसा भी आपको समझ में आता है। ओके, नाइन्थ पेज में आपका मेडिकल इन्फॉर्मेशन पूछा गया था, टेंथ पेज में आपका सेल्फ डिक्लेरेशन पूछा गया था, एंड दैट्स ऑल। ये आपका ऑनलाइन असेसमेंट यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.